नमशकार फ्रिंज, मैं हूँ इस्ट्रालिजर और वास्तु कंसल्टेंट रिधी पहल किस दिशा में सर रखना चाहिए, किस दिशा में पैर होने चाहिए, किस डिरेक्शन में बेड्रूम अच्छा होता है, किस डिरेक्शन में बेड्रूम अच्छा नहीं होता है इस चीज़ को लेके बहुत ही जादा confusion है तो आज जो है इस वीडियो में आप में आपके साथ यही discuss करूँगी और जितने भी आपकी confusions हैं जो भी doubts हैं उनको दूर करने की कोशिश करूँगी तो सबसे पहले शुरुवात करते हैं नौर्थ इस डिरेक्शन से तो यदि आपका bedroom नौर्थ इस डिरेक्शन में होता है तो आपकी बॉड़ी में water retention की problem होती है as a result weight बढ़ सकता है नौर्थ इस में जिननों का bedroom है दिखा गया है कि वहाँ पे उनको जो है जल तत्व है जल जो है वो stable नहीं होता है जब आप सोते हैं तो आप stability चाते हैं आप चाते हैं कि आप आराम से stable रहके सोई तो जो लोग नौर्थ इस में जिनका bedroom है उन्होंने ये भी complaint करी है कि नौर्थ इस में सोने से नींद जो है वो सही नहीं आई है रात में नींद खुल गई है या improper सी नींद रही है वो इसलिए क्योंकि water element है तो इसलिए जो है नौर्थ इस में बेड्रूप नहीं होना चाहिए नौर्थ इस जो है study room के लिए सही है नौर्थ इस में store भी जो है वो मना करते है नौर्थ इस के बाद zone आता है आपका east east जो है वो बहुत अच्छा zone है क्योंकि वो zone है rising sun का सूरे उपता है sunlight में जो है बहुत ही health benefits है तो यदि आपका bedrooms east में हो तो बहुत अच्छा है और east के bedroom में कोशिश करें कि आप खिड़की सुभे के समय कास करके जरूर को लें और जो sunlight है उसको अपने room में जरूर आने दें इससे जो है आपको health issues नहीं होगे दूसरी चीज़ east जो है वो zone है connectivity का connections का तो जिन लोग का bedroom east में होगा आप देखेगा वो लोग जो है उनका network बहुत अच्छा होगा उनके connections बहुत strong होगे तो यदि आपके connections आप बनाना चाहते हैं अच्छे तो आप जो है east का bedroom रखें अप anxiety का होता है churning का zone इसे कहते हैं तो यहां पे भी अगर bedroom होगा तो वो अच्छा नहीं होगा आप यहां पे जो सोएंगे आप बड़ी anxious रहेंगे बेचेल रहेंगे उसके बाद जो zone आता है वो आता है south east का south east जो है वो अगनी कौन है तो यदि आपका south east में bedroom है तो आपको focus life में सिर्फ पैसा कमाना ही होगा तो आप south east में bedroom होना चाहते हैं कि नहीं चाहते हैं यह आपकी personal choice है south east के बाद zone आता है south का south का जो zone है वो relaxation का zone है तो इसलिए south में bedroom जो है वो बहुत अच्छा माना गया है क्योंकि अगर आप south में bedroom अगर आपका होगा तो आपकी नींद ज जो है अच्छी नींद बहुत ही जादा जरूरी है उसके बाद अगला zone आता है south west का south west भी जो है वो earth element है जैसे मैंने का था north water element है water क्या करता है water हिलता है शेकी होता है तो वहाँ पे जो है नींद आपको proper नहीं आएगी south west जो है वो earth element है earth जो है वो stable होती है तो वहाँ पे जो है आपको नींद अच्छी आएगी तो south west जो है वहाँ पे bedroom अच्छा होता है also south west जो है वो relationship का zone है तो south west में अगर आपका bedroom होगा तो आपके relations जो है आपके घरवानों से friends से आपस में जो couple है जो उस room में है उनके relation वो अच्छी होंगे उसके बाद आता है south west जो south west और west के बीच में होता है तो यह जो zone है यह disposal का zone है तो यहाँ पे bedroom बिलकुल भी नहीं होना चाहिए यहाँ पे जो है अगर bathroom हो toilet हो तो वो बहुत ही अच्छा होता है क्योंकि यह disposal का zone है इसके बाद आता है आपका west west जो है वो profit का zone है profitability का zone है तो यहाँ पे अगर bedroom हो तो बहुत अच खास करके businessmen के लिए कहा जाता है कि उनका bedroom वेस्ट में होना चाहिए क्योंकि business का main objective क्या है profit कमाना West के बाद आपका zone आता है West of North West जो West और North West के बीच में तो यह भी zone जो है बहुत अच्छा zone नहीं है इसको शास्त्रों में जो है रोधन ग्रह कहा गया है मतलब ऐसी जगे जहां पे आप बैठ के शोक मनाया जहां पे बैठ के आप रोएं तो यदि ऐसी जगे पे आपका bedroom होगा तो आप देखें कि आप जो है हमेशा दुखी रहेंगे आप जो है छोड़ी छोड़ी बात पे रोने लगेंगे तो इसलिए जो है इस जगे पे भी bedroom नहीं होना चाहिए उसके बाद आता है नौर्थ वेस्ट नौर्थ वेस्ट जो है वो क्या कहते है आपकी again it's a good zone क्योंकि वो earth element है stable zone है तो नौर्थ वेस्ट में जो है bedroom जो है वो नौर्थ वेस्ट और नौर्थ वेस्ट के बाद जो immediate zone आता है वो आता है north of northwest वो जो zone है वो zone है attraction का तो ये zone जो है हम specially कहते हैं जो newly married couple है उनके लिए बहुत अच्छा है क्योंकि अगर वो जोन में रहेंगे तो attraction जो है बना रहेगा या यदि अगर आपके family में कोई ऐसा couple है जिसमें आपको लग रहा है जिनमें इतना मन मुटाव ज्यादा मन मुटाव हो रहा है या attraction नहीं है आप couple में तो उनको जो है आप north of northwest के zone में bedroom में shift कर दीजे तो इससे जो है उनका जो attraction है आपस में वो बढ़ेगा तो I am sure अब जो है आपको थोड़ी clarity आ गई होगी कि कि जोन में bedroom जो है वो अच्छा होता है और कि जोन में bedroom जो है वो अच्छा नहीं होता है और कि जोन के क्या characteristics है तो अगर उस zone में आपका bedroom होगा तो उस zone के characteristics जो है वो आप पे उसका असर देखने को मिलेगा friends do subscribe to my youtube channel and take care